Hey guys, in today's video we will gonna discuss about stains we use in mycology. जो भी हम फंगस की स्टडी के दौरान स्टेन यूज़ करते हैं, स्टेनिंग करते हैं, उसके बारे में आज हम बात कर रहे होंगे। तो let's begin with the topic. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जो स्टेन सुनते हैं फंगस के लिए, वो हम सुनते हैं cryptococcus के लिए, जो कि है India ink and nigrosin stain. ये दोस्तों एक तरह का नेगेटिव स्टेन है, that is background आपका जो है, बैकग्राउंड जो है आपका वो डार्क रहेगा और स्टेन्ड हो जाएगा, और जो कि ऑर्गेनिज्म है वो स्टेन नहीं होगा, that is वो ऐसे विजुअलाइज होगा आपको। तो आप देख सकते हैं ये नेगेटिव स्टेन का एग्जाम्पल है। तो गाइस अब इसमें दोस्तों एक ट्विस्ट है, अगर आपको cryptococcus सीएसएफ के अंदर सस्पेक्ट है तो आप india ink या फिर nigrosin स्टेन के साथ जाएंगे। अदरवाइज अगर आपको टिश्यू के अंदर किसी Pathology में cryptococcus सस्पेक्टेड है तो फ्रेंड्स आप mucicarmine के साथ जाएंगे, जो कि एक स्टेन है फॉर द टिश्यू सेक्शंस जिसमें आपको cryptococcus सस्पेक्टेड है। बट अभी ऐसा ट्रेंड चल रहा है कि लोग cryptococcus को देख के एक ही स्टेन सोचते हैं, that is nigrosin stain और india ink मेथड हम बोल सकते हैं, बट ऐसा नहीं है। आपको ये चीज़ देखनी होगी कि वो सीएसएफ के लिए पूछा है या फिर टिश्यू सेक्शन के लिए पूछा है, तो अकॉर्डिंगली आप उसे सॉल्व करें या मार्क करें। एंड गाइस आपको मैं बता दूं, mucicarmine जो स्टेन है उसके अंदर आपको ऑर्गेनिज्म या फिर यीस्ट फॉर्म आपकी पिंक कलर में दिखेगी, पिंक कलर में, pink. This is called rose pink colour, more specifically you can remember it as simple pink colour. तो दोस्तों आगे देखते हैं। तो दोस्तों सेकंड नंबर पे जो है वो है GMS, that is gomori's methenamine silver stain, जो कि टिश्यू सेक्शन के लिए होता है और वो कलर देता है ब्लैक कलर का। जो भी आपके फंगल हाइपे आपको दिख रहे होंगे ये सारे ब्लैक कलर के हैं, तो this is GMS stain. ये आपको यूजुअली हिस्टोपैथोलॉजी के अंदर देखने को मिलेगी और ये स्लाइड आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगी क्योंकि जो भी पैथोलॉजिस्ट हैं वही इस तरह के स्लाइड को ऑब्जर्व करते हैं। एंड गाइस इसके अलावा पास आपने हिस्टोलॉजी में सुना होगा, periodic acid schiff stain बोलते हैं इसे। तो गाइस इसमें आपको पिंक कलर मिलेगा। अब गाइस आप सोच रहे होंगे कि पिंक कलर तो हमने उसमें भी देखा था, that is इसमें mucicarmine में भी देखा जाता देखा था जो कि cryptococcus के लिए थी। एंड अभी मैं बोल रहा हूँ कि ये पास के अंदर भी आपको पिंक मिलेगा, तो how we differentiate between them. तो गाइस एक सिंपल सा लुक आप देख सकते हैं, इसमें यूजुअली आपको cryptococcus का यीस्ट फॉर्म मिलता है, दैट इज बडिंग टाइप और यीस्ट लाइक फॉर्म मिलता है। इसमें आपको एलिमेंट्स मिलते हैं, दैट इज फंगल हाइपे मिलता है। और गाइस आप देख सकते हैं ये कलर जो है वो मेजेंटा टाइप है, थोड़ा मतलब अलग सा ब्राइट है, अलग अलग टाइप का पिंक है बजाय इसके जो कि रोज पिंक बोल सकते हो आप। तो गाइस ऐसे आप डिफरेंस कर सकते हो। यूजुअली इमेज नहीं पूछी जाती है तो उसकी ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एंड गाइस आगे हम बात करते हैं अदर स्टेन्स की।
तो गैस Calcoflour white stain होता है, ये एक fluoroscent stain है। दैट इज़ आपको इसके लिए डिफरेंट काइंड ऑफ माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें फ्रेंड्स आपको क्या दिखेगा कि ये जो काइटिन लेयर होती है ना फॉर्म्स की, जो भी हमारा फंगल एलिमेंट है इस फॉर्म में, उसकी जो काइटिन लेयर होगी वो आपको ब्राइट ब्राइट दिखेगी। ये वाली आप देख रहे होंगे, ये वाली, ये वाली, ये वाली। ये किसी भी तरह का सैंपल हो सकता है, टिश्यू हो सकता है, स्क्रैपिंग हो सकती है, कोई फ्लूइड हो सकता है, उसके अंदर आपको दिखेगा। बट रिमेंबर कि ये एक fluoroscent stain, अगर आपसे पूछा जाए कि mycology में fluoroscent stain कौन सा है तो आपको बोलना होगा Calcoflour white. एंड गाइस आप ये Calcoflour के फ्लोर से याद रख सकते हैं कि ये एक fluoroscent stain है। एंड गाइस इसके अलावा ये एक स्टेन है जो कि कल्चर मॉर्फोलॉजी को स्टडी करने के लिए हम करते हैं। दैट इज आपके पास सबको एक मीडिया मालूम होगा जिसको हम बोलते हैं सबोरो डेक्सट्रोज अगार, एस टी ए बोलते हैं सिंपल फॉर्म में। तो उस पर जो भी कॉलोनीज ग्रो करती है fungal elements की, तो गाइस उन कॉलोनीज को हम पिक करते हैं और एक स्लाइड पे लेते हैं। अगेन उस स्लाइड पे हम एल पी सी बी का एक ड्रॉप डाला हमने, उसमें फिर हम निडल की मदद से और कॉलोनी को हम मिक्स करते हैं अच्छे से, जैसे इमल्सीफाई कर रहे हो हम उसे, तो वैसे हम उसे मिक्स करते हैं और कुछ देर के लिए छोड़ देते हैं। Then we observe under the microscope. तो गाइस कुछ इस तरह का आपको स्ट्रक्चर दिखेगा, ब्लू कलर का, आपको पता चल जाएगा ये लैक्टोफेनॉल कॉटन ब्लू है स्लाइड देखते ही। तो गाइस ये हम सिर्फ कल्चर मॉर्फोलॉजी के लिए यूज़ करते हैं, डायरेक्ट सैंपल के लिए ये स्टेन नहीं होता, ये सिर्फ कल्चर मॉर्फोलॉजी को देखने के लिए होता है। जो भी हमने ग्रो किया है हमारे एस टी ए पे, उस पर हमें जो भी कॉलोनी मिलेगी उस ग्रोथ को विजुअलाइज करने के लिए हम एल पी सी बी करते हैं। तो गाइस बस यही कुछ मोस्ट पॉपुलर stains है जो कि हम mycology में यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक छोटा सा video था बताने के लिए जो, जो भी हम stains mycology में यूज़ करते हैं। So thank you so much.